Welcome back to channel guys, आप देख रहे हो Auto expert Solanki की एक और जो है नई वीडियो। और भाई ये बाइक जो है आपने थोड़ी सी सिमिलर देखी होगी भाई कि हमने भाई इस बाइक का जो है एक बार रिव्यू बना चुके हैं हम। और ये बाइक जो है अभी हमारे हमारे रिलेशन में जो है उन्होंने जो है ये वाली बाइक जो है परचेस कर ली है। और भाई क्यों परचेस की है उसके बारे में हम जानते हैं आज की इस वीडियो में। क्या एक बंदा रहता है कि भाई मतलब ढाई लाख स्पेंड करने बाद टीवीएस ब्रांड पे जाना चाहिए या नहीं, उसके बारे में हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में। तो भाई वीडियो में जो है लास्ट तक बने रहना और भाई देखते हैं क्या क्या सीन रहता है इसको। मतलब एक तरह से हम पूरा रिव्यू करेंगे क्यों लिया था हमने ये, और मतलब हमने तो नहीं, मतलब हमारे जो रिलेशन में उन्होंने क्यों लिया था उनसे मैंने बात की थी, वो वीडियो में नहीं आना चाहते थे, इसलिए जो है हम वीडियो पे उनको नहीं ला सकते। तो भाई जो मैं उनके थ्रू जो है आपको, आपसे जो है बात कर लेता हूँ। तो भाई इसको परचेस करने के बाद कुछ प्रॉब्लम्स आई थी, वो जो है क्लिप आप जो है एक बार जो है देख लीजिए। जैसे नई बाइक परचेस की और भाई मसला हो गया इसके अंदर कि भाई क्या मसला हुआ नई बाइक के अंदर, आपको बताता हूँ। पहले तो भाई सबसे पहले तो जो इसका मीटर है ना उसमें कुछ फॉल्ट आ गया है। जैसे कि आपको मतलब एक तरीके से बताऊँ ना, इसके अंदर एक तो आ गया आपके इंजन लाइट का फॉल्ट है, और भाई इसके अंदर ना एबीएस वाला जो फॉल्ट आता है, एबीएस मतलब काम नहीं कर रहा है, एबीएस लाइट जो है इसके अंदर आ रही है। और तीसरी चीज़ है वो जो इसकी जो स्पीड है ना वो इसके अंदर डिजिटली जो है शो नहीं हो रही है। तो वो जो मसला है हम शोरूम जाके अभी जो है बता देते हैं। जो भाई स्पीड वाला प्रॉब्लम बता रहा था ना भाई, ये देखो जैसे मैं अभी मूविंग में हूँ और जैसे इसकी स्पीड बढ़ाई इसके अंदर जो है स्पीड काम नहीं कर रही है, वही जो है मसला। तो भाई सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके आगे के लुक के बारे में। तो आगे के लुक में जो है सबसे पहले आपको एक डीआरएल टाइप में जो है दिखने को मिल जाता है। उसके साथ में जो है हेडलाइट के अंदर पूरा एलईडी लाइट वाला जो सेटअप होता है वो आपको देखने को मिलता है। हाँ तो भाई ऊपर की तरफ में जो आपको हाई बीम लो बीम मिलता है, और जैसे ही अपन इसका ऑन कर देंगे तो ये अपने हाई बीम पे जो है शिफ्ट हो चुकी है। तो भाई सबसे पहले तो भाई ये अपसाइड डाउन वाले जो है इसके अंदर शॉकअप्स आपको देखने को मिलते हैं। फिर हम इसके मतलब व्हील की बात करेंगे तो भाई अलॉय व्हील मिलता है आपको, थोड़ी सी गंदी हो चुकी है तो उसको माइंड मत करना भाई। तो भाई ये जो है अपनी मतलब अलॉय व्हील है, अलॉय व्हील के साथ में जो ये रेड कलर की स्ट्राइपिंग है, मतलब छोटी सी चीज़ है लेकिन भाई लुक्स में जो है काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट करती है। अगर आप दूर से देखोगे ना भाई, ये देखो भाई ये रेड कलर की जो एक्सेंट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी जो है अपन को दिखने में लगती है भाई, अलग से एक लुक बना देती है। और भाई ये छोटे छोटे जो सिल्वर की फिनिश है ना, ये सच में बहुत ही ज़्यादा मस्त लगती है। तो चलो भाई बात कर लेते हैं इसकी डिस्क के बारे में। तो इसको डिस्क का मतलब आप कह सकते हो रोटर्स आप कह सकते हो कि भाई ये अपने डिस्क ब्रेक्स है, इसका कैलिपर यहाँ पर लगा हुआ है और ये दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मतलब हल्का सा जो कलर है ना ये मस्त कॉम्प्लीमेंट करता है।
और भाई ये आप देख सकते हो कि भाई इसका जो डिस्क है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा साइज़ में है। ये देखो, सिर्फ चार उंगली का गैप है और इतना बड़ा जो साइज़ है, इससे जो है ब्रेकिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी जो है आपको देखने को मिल जाती है। ये इसकी मतलब जो ब्रेक की लाइन्स आती है वो, और ये इसकी स्पीड केबल वगैरह जो होती है, जो भी सिस्टम वगैरह जो होते हैं वो आपको जो है देखने को मिलते हैं। फिर ये जो है लिक्विड कूल्ड में आती है। इसके अंदर मैं ये लगा हुआ एक तरीके से छोटा सा रेडिएटर, रेडिएटर मतलब इसको जो है अच्छे तरह से कूलिंग करने पे जो है हेल्प करता है। यही जो चीज़ें छोटी मोटी चीज़ें जो इसके मतलब इसको ढाई लाख स्पेंड करने पे जो है आपको मजबूर कर देगी। फिर आप बात कर लो भाई, इसमें नॉर्मली क्लच आता है या जो अपना ऑयल भरने का वगैरह जो पूरा सिस्टम आता है वो आपको जो इंजन है वो पूरा मतलब मैट फिनिश में आपको जो है देखने को मिलता है। इसके अंदर के जो है पूरा सिस्टम आपको इस तरह से देखने को मिलता है। ये देखो भाई पूरा अंदर का सिस्टम। और भाई मेन चीज़ जो है इसमें आपको जैसे बी एस नॉर्म्स जो नया है उसके अंदर जो है कार्बोरेटर हट चुके हैं और जो उसके अंदर आपको अपने एफ आई सिस्टम मतलब फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम जो है आपको देखने को मिलता है। मेरे को पता है भाई आप इस वाली चीज़ को देख के थोड़े एक्साइटेड हो, तो भाई अभी उस पर भी चलेंगे। पहले पीछे से थोड़ा जो है लुक एक बार अपन देख लेते हैं। तो भाई ये जो है इसका लुक है कितना ज़्यादा मस्त और शानदार सा लग रहा है। ये छोटी सी लाइट है ना, ये मतलब बहुत ज़्यादा मॉडर्न एकदम फिनिश में आती है भाई, काफ़ी ज़्यादा अच्छा और मॉडर्न लुक जो है इस वाली चीज़ को जो है दे देती है और मस्त लगती है भाई। और इसके अंदर भाई एक हैज़र्ड लाइट का भी फीचर है। इसमें आपकी जो चारों जो इंडिकेटर्स है वो आपके ब्लिंक करना जो है स्टार्ट हो जाएंगे, ये आप देख सकते हो। और दिन में अच्छा खासा रिस्पॉन्स है, कैमरे में आपको इतना जस्टिस नहीं होगा मेरे को पता है, लेकिन फिर भी जो है अच्छा खासा जो है ये ब्राइट अप है। और भाई इसकी अगर हम बात करेंगे साइड से, तो साइड में जो है कुछ इस हिसाब से आपको जो है देखने मिलता है। आपके गियर लीवर से मतलब फोर डाउन नहीं वन डाउन फोर अप वाले जो इसके पूरे गियर सिस्टम आता है वो आपके नॉर्मल बाइकों में जो सिस्टम आता है वो, उसके बारे में बात करते हैं थोड़ी देर बाद में। अब इसका गियर शिफ्टिंग ना भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ये वन डाउन और फोर अप वाला जो पूरा सिस्टम मिलता है आपको, और इसके ऊपर जो आपको रोनिन की बैजिंग जो है देखने को जो है मिल जाती है। यहाँ पर अपनी चाबी लगा सकते हैं जिससे आपकी जो सीट है वो खुल जाएगी। और भाई सबसे मेन चीज़ मेरे को ये देखने में लगी ना भाई, इसका ये चेन स्प्रॉकेट इतना बड़ा साइज में लगता है ना भाई। तो इनिशियल स्टेज में जो पिकअप है ना वो काफ़ी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल का है, क्योंकि भाई इतना बड़ा स्प्रॉकेट आपने देखा होगा भाई कि स्टंट वाली जो बाइक्स होती है उनमें वो मॉडिफाई करा के जो है बड़ा स्प्रॉकेट डलवाते हैं। तो भाई उससे क्या है इनिशियल स्टेज में उनको व्हीलीज वगैरह व्हीली वगैरह मारने में जो है ईजी रहता है। लेकिन भाई ये जो है ना भाई कितना ज़्यादा इसको जो कंपनी से ही आपको इतना ज़्यादा सही फिनिश में, और देखो भाई पूरा प्लास्टिक का, और ऐसा प्लास्टिक नहीं है, देखो फ्लेक्सिबल प्लास्टिक है, आप कितना भी इसको कर लो ये टूटेगा नहीं। आपके मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा और ड्यूरेबल जो है आपको ये चीज़ दी गई है।
तो भाई ये जो है इसका पूरा सिस्टम जो है देखने को मिलता है। फिर अगर हम बात करेंगे इसके कलर के बारे में तो इसके कलर में जो आपको हल्के हल्के जो है ये स्पार्कल्स वगैरह दिख रहे होंगे भाई। तो इसको मेटेलिक कलर के बोलते हैं अपने ऐसे नॉर्मल लैंग्वेज में। तो मेटेलिक कलर है ये, उसके साथ में बीच में ग्रे और जो हल्की हल्की सी जो आपको रेड कलर की फिनिश दिख रही है ना भाई, वो काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छी कॉम्प्लीमेंट जो है अच्छा खासा कर रही है। तो चलो भाई इसके बारे में आगे जो है अपन बात कर लेते हैं। मतलब इसका ये फ्यूल लीड है, इसके अंदर तेरह लीटर का जो आपके फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको मिलती है, जिसमें ये लगभग आपके एक लीटर में ज़्यादा से ज़्यादा आप तीस किलोमीटर खींच दोगे, क्योंकि भाई टू ट्वेंटी फाइव सी का जो इसके अंदर इंजन है, कंपनी तो हमेशा ज़्यादा ही क्लेम करती है। अगर आप माइलेज की बात करोगे, हमेशा उनके जो नॉर्म्स है वो अलग रहते हैं, क्योंकि भाई वो चलाते हैं एकदम धीरे स्पीड में। अपन जो है यूजुअली इन बाइकों को इतना धीरे जो है चला नहीं सकते, चला सकते तो है मतलब आप चलाओगे नहीं, क्योंकि भाई इसका जो साउंड है, अब साउंड की बात की है तो साउंड भी सुन ही लेते हैं। ये देखो भाई, तो भाई ये साउंड सुन के जो आप कौन धीरे चलाना चाहेगा वो आप एक बार मुझे बता दो, क्योंकि भाई ये ना साउंड सुनने मतलब हल्की सी आपको रेस देनी पड़ती है। और स्टॉक में जो है इतना अच्छा साइलेंसर आपको दे दिया है। और ये आप देख सकते हो टिप एकदम खुली है, भले ही ये कंपनी से आता है तो भी ये अच्छा खासा जो है आपको मतलब डीबी किलर्स वगैरह सबके साथ में जो है मतलब इंडियन नॉर्म्स के हिसाब से, आरटीओ नॉर्म्स के हिसाब से जो है ये पूरा डिजाइंड है। और भाई साउंड तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, आपको चेंज करवाने की जो है ज़रूरत इसमें जो है बिल्कुल भी नहीं पड़ने वाली। और ग्लासेस की बात करेंगे तो भाई कंपनी से आपको जो इतने ज़्यादा क्लासिक लुक में जो है आपको ग्लासेस मिलते हैं, साइड जो ओ होते हैं वो, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो एक कॉम्प्लीमेंट लुक्स दिखते हैं। मैंने इसको जो है सीधा कर रखा है क्योंकि भाई इसमें जो है अलग लुक आता है। तो चलो भाई इसकी बात कर लेते हैं मीटर के बारे में। मीटर जो है आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक में आपको देखने को मिलता है। ये जो है पूरा सिस्टम है इसके अंदर, ये देखो भाई। और ये ना रात में वाइट कलर का आपको देखने को मिलता है, मतलब पूरा जो डिस्प्ले ना ये पूरा वाइट दिखता है आपको। और मतलब लुक में जो है अच्छा खासा लगता है आपको, अलग फील देता है आपको, एकदम प्रीमियम वाली फील देता है। इसके अंदर जो आपको गियर मतलब जो अगर आप शिफ्ट करोगे तो जैसे फर्स्ट गियर मैंने अभी एंगेज किया तो ये आपको फर्स्ट गियर में आपको जो है बता देगा। इंडिकेटर्स मैंने सिक्वेंशियल ऑन किए हुए तो वो आपको इंडिकेशन मिल जाएगी। फिर इंजन किल स्विच आपने देख लिया, आपको जो है आपका जो आप कह सकते हो ना, आपको डिजिटली जो है आपको स्पीड यहाँ पर दिखेगी। ये आपके आरपीएम मीटर है, ये फ्यूल गेज है। और भाई यहाँ पर जो है मोड वगैरह सेट करने का ऑप्शन है, मतलब यहाँ पर जो कितना किलोमीटर गाड़ी जो है चल चुकी है। और ये डिस्टेंस टू एम टी है सिक्सटी थ्री किलोमीटर, मतलब जो अभी दो डंडी में आप देख सकते हो भाई कि कितना कम माइलेज देगी ये। दो डंडी में सिर्फ सिक्सटी थ्री किलोमीटर ही चल रही है, बहुत ही ज़्यादा कम माइलेज है इसका।
तो भाई ये वाला चीज़ पूरा जो है रह जाती है। और इससे सेट से जो आप इसको, इसकी आप कह सकते हो ना ये, इससे जो है आप अपने इस टाइम को जो है सेट कर सकते हो। एबीएस की लाइट अभी ब्लिंक कर रही है, जब चलती है तब हट जाती है। और स्टैंड की लाइट है ये ये देख सकते हो, साइड स्टैंड की, ये वाली। और बाकी तो आप क्या फीचर बताऊँ। <clears throat> तो ये कुछ था बाइक का रिव्यू। अब हम बात करते हैं भाई, लोग इसको क्यों लेना चाहेंगे अगर आप एक ढाई लाख के बजट को लेके आप चलोगे तो। तो बात कर लेते हैं इसके राइवल्स के बारे में, मतलब कौन कौन सी इसके अंदर जो है कंपटीशन में बाइक्स आ जाती है। अगर आप बात करोगे टीवीएस की, इसकी एक राइवल है, वो है Apache R T R two hundred one sixty या फिर कोई भी अपाची आप ले सकते हो, वो ढाई लाख के बजट में आपके जो आ जाएगी। या फिर रॉयल इनफील्ड की क्लासिक ले लो, स्टैंडर्ड ले लो, अपने हंटर ले लो, वो जो है इस बजट में आ जाएगी। और भाई हीरो के अंदर एक्सपल्स एक्सपल्स आ जाएगी आपके, अगर आप थोड़ा जो है एडवेंचर टूरिंग बाइक ढूंढ रहे हो तो वो एक्सपल्स वगैरह आ जाएगी, एक्सट्रीम आ जाएगी, उस बजट में वो वाली बाइक्स आ जाती है। होंडा के अंदर अभी जो है मेरे को पता नहीं है, होंडा का मेरे को आइडिया नहीं है अभी। आ, तो ये कुछ बाइक्स है इसके राइवल्स में। तो आपने इसको चूज़ क्यों किया भाई? मेन चीज़ इसके अंदर आती है आपको लिक्विड कूलिंग। बहुत कम बाइक को जो है इंडिया में उसके अंदर जो है लिक्विड कूलिंग आती है, बजट रेंज के अंदर आप बात करोगे तो। तो इसके अंदर जो है लिक्विड कूलिंग आती है। प्लस इसका गियर शिफ्टिंग जो है सौ मतलब बहुत ही ज़्यादा एकदम एकदम कह सकते हो ना, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और पावर जो है आपको फील होता है, इंस्टेंट फील होता है। उसके बाद ये इसके ओ आर वी एम्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे और क्लासिक लुक में। हालांकि आपको आफ्टर मार्केट मिल जाएंगे, पर कंपनी वाली की जो चीज़ होती है उसकी क्वालिटी जो है अलग नेक्स्ट लेवल की होती है। नेक्स्ट रीज़न जो है इसका ये मीटर कंसोल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, मॉडर्न लुक के साथ रेट्रो लुक भी जो है इसके अंदर पूरा तरीके से जो है मेंटेन किया गया है। फिर बात करोगे इसकी, मतलब जो चाबी लगाने की बजाय, चाबी तो इतनी खास नहीं है, चाबी लगाने की जो पोजीशन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर बाई चांस आपको पुलिस वाले रोके भी ना तो वो ढूंढते रह जाएंगे भाई कहाँ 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 कहाँ, तो यहाँ पर चाबी लगती है इसकी भाई। तो भाई ये वाली चीज़ जो रहती है। फिर अगला रीज़न है इसके अपसाइड डाउन वाले जो इसके शॉकअप्स आते हैं वो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन जो है इसके आगे आते हैं वो। अगला रीज़न है अलॉय व्हील्स। अलॉय व्हील्स का मतलब साइज़ और लुक बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। वाइड एंगल में आपको ऐसे छोटा छोटा लग रहा होगा, ये देखो वन एक्स में ये ऐसा लग रहा है, और वाइड एंगल में भी छोटे छोटे लगते हैं, वाइड एंगल में शूट कर रहा था तो ये जो है ऐसा लुक जो है आपको देखने को मिलता है। उसके बाद डिस्क का जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और भाई काफ़ी ज़्यादा सही है, ब्रेकिंग भी अच्छी है, सिंगल चैनल एबीएस आता है इसके अंदर और एबीएस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके के जो है वर्क करता है।
<clears throat> फिर पीछे भी आपको जो है डिस्क ब्रेक मिलते हैं। ये तो भाई हालाँकि इस रेंज की हर गाड़ी में जो है इसके पीछे वाले में जो है डिस्क ब्रेक आते हैं। उसके बाद में जो है पीछे का जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और साउंड भी जो है स्टॉक में इतनी अच्छी है। प्लस उसके अंदर जो है आपको इनिशियली जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो है टॉर्क फील होगा, क्योंकि भाई पीछे वाला स्प्रॉकेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। उसके बाद में अंदर की तरफ ये पीछे वाला शॉक एब्जॉर्बर। तो भाई ये कुछ चीज़ें हैं इसको बाइक को लेके और काफ़ी ज़्यादा सही है। इसके नेक्स्ट वाली वीडियो जो है हम इसके मतलब जो राइड करते हुए पूरा क्या कैसा सीन रहता है उसके बारे में जो है हम बात करने वाले हैं। तो भाई नेक्स्ट वाली वीडियो जो है ज़रूर देखना। वो जो है वीडियो मैं अपने नए वाले चैनल पे डालूंगा। मैं नया जो चैनल लॉन्च कर रहा हूँ मेरे मतलब राइडिंग को लेके, उस पर हम थोड़ा बहुत मोटो व्लॉग करेंगे और बाइक का जो राइडिंग एक्सपीरियंस है वो जो है वहाँ मैं आपको जो है शेयर करने वाला हूँ। तो उस चैनल को जाके जो है जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा चैनल का, तो वहाँ जाके आप जो है चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो अगर पसंद आए तो ही। और भाई ये जो है चीज़ पूरी रहती है उस चैनल पे जो है हम इसको राइड करके बताएंगे। तो भाई यही था TVS की Ronin का अपना एक्सपीरियंस, मतलब एक्सपीरियंस तो क्या, हमने जो है इसको क्यों लिया वो रीज़न मैंने बताया और छोटा मोटा जो आपको रिव्यू आपके साथ में जो है शेयर किया है मैंने। तो भाई मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। और भाई आपको इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आपको साइड में कई पेज मेंशन होता है देखने को मिल जाएगा। अगर आपको भाई नए चैनल अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब करके जो है ज़रूर जाना, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और वहाँ जाके आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर देना भाई। तो भाई मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। Till then keep watching and bye bye.